झालर की लड़ियों की तरह दिख रहा है, ये लड़ियाँ नहीं, ये सब्ज़ियाँ हैं, गाँव है। गाँव में हर जगह लोग सब्ज़ियाँ बो देते हैं और कहीं किसी को खाने पीने की दिक्कत नहीं होती। घर पे कहीं भी खाली जगह हो, हम लोग सब्जियों की खेती कर देते हैं और फलने लगती हैं तो कई दिक्कत। और यही एक कारण होता है कि सितंबर के बाद सब्जियों के रेट गिर जाते हैं, क्योंकि हम लोग हर जगह सब्ज़ियाँ लगा देते हैं, घर से लेकर घूर तक, जिसे मतलब गोबर कहते हैं। हर जगह हम लोग सब्ज़ियाँ कहीं भी खाली जगह देखिए, खेती कर ही देते हैं। किसान है ना। अब देखिए यहाँ गोबर का स्टोर है, यहाँ भी हम लोगों ने सब्ज़ियाँ बो दी हैं, ये भी फलेगी। पेड़ के पास बो दिए हैं, खंभे पे, तार पे, कहीं भी कि सूरन लगा दिए हैं। तो हर जगह जब सब्ज़ियाँ रहेंगी आपके पास, ये देखिए ये सूरन है और ये दिवाली के आसपास तैयार हो जाएगा। हर जगह जब सब्ज़ियाँ कहीं भी जगह पाइए, आप खेती कर ही दीजिए। मैं तो सबसे कहता हूँ कि किसान बनिए और खेती कीजिए, हर जगह सब्ज़ियाँ आपको नज़र आएंगी। ये सारी सब्ज़ियाँ ही सब्ज़ियाँ बोई गई हैं और इस तरह आप लोग कहीं भी रहें खेती ज़रूर करिए। मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूँ खेती करना बहुत ज़रूरी है। कहीं भी खेती कुछ न कुछ बो दीजिए, आपको उसका लाभ मिलेगा। हर जगह जहाँ भी खाली जगह हो तुरंत सब्जियाँ ही सब्जियाँ, हर जगह सब्जियाँ ही आपको देखने को मिलेंगी। और ये इतने फलती हैं कि अगल बगल आस पास पड़ोस सबको, किसी को कोई दिक्कत नहीं होती, मार्केट तक नहीं जाती। जो हैं बना के खाते हैं और खिलाते हैं लोगों को, ज़्यादा हुई बांट देते हैं। तो गांव की शुद्ध हवा भी है और ताज़ी सब्जियां भी हैं। आप लोग गांव में बसिए, खेती कीजिए, शहरों की महंगी ज़मीनों का चक्कर छोड़िए और खुशी खुशी गांव में रहिए। हर जगह आपको ये देखिए, मतलब नाम तो हम हर सब्जियों का नहीं बता पाएंगे, ज़्यादा हैं, लेकिन आपको हर तरफ हम दिखा रहे हैं। कहीं भी आप जाइए गांव में, आपको ताज़ी और हरी सब्जियां हमेशा मिलेंगी। तो साथियों, निवेदन तो यही है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे विचारों से रूबरू होइए और हर जगह हरियाली कायम रखिए। जय हिंद साथियों, जुड़े रहिए।